Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज का वीडियो ICAR यानी Indian Council of Agriculture Research जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, उसके अंदर असिस्टेंट लेवल की और इसके अंदर एक इंस्टीट्यूट आता है IARI Indian Agriculture Research Institute. इन दोनों के अंदर ही असिस्टेंट लेवल की रिक्रूटमेंट का ही नोटिफिकेशन आउट हुआ है। थोड़े बहुत डाउट है इसके अंदर, काफ़ी दिन बाद इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। नोटिफिकेशन निकले दो चार दिन हो चुका है, बट स्टिल मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं पुणे में था, वहाँ पे वीडियो डिलीवर हुई और आगे 10-15 दिन आपको रेगुलर वीडियोस नहीं मिलेंगे, बट जून से आपको रेगुलर वीडियोस मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आज इस जॉब नोटिफिकेशन के हम डिटेल में बात करने वाले हैं। थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। नोटिफिकेशन को अच्छे से देखेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझेंगे और इसके अंदर कोई भी ग्रेजुएट वैसे अप्लाई कर सकता है इस फॉर्म के अंदर। सेकंड हम देखेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न को अच्छे से, उसके बाद हम देखेंगे बुक्स, कौन सी बुक्स बेस्ट है इस नौकरी के लिए, फिर सिलेबस देखेंगे और फिर उसके बाद हम कट ऑफ और प्रीवियस ईयर पेपर की बात करेंगे। प्रीवियस ईयर पेपर की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मैं उसकी प्रीवियस ईयर पेपर्स डाल दूंगा। जैसे जैसे वीडियो अपलोड होता है ना, उसी हायरार्की में टेलीग्राम के अंदर भी मैं pdf डालता ही रहूंगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको अभी बता देता हूँ स्टार्टिंग में ही कि जितने भी लोग इस नौकरी की तैयारी करेंगे या फिर किसी भी जॉब की आप तैयारी कर रहे होंगे, स्पेशली एसएससी के एग्जामिनेशंस की, रेलवे के एग्जामिनेशंस की, तो आपके लिए फ्री में वीकली Current Affairs के pdf की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। सबसे फर्स्ट लिंक वही है, वहाँ पे क्लिक करिए और आप वीकली जितनी भी Current Affairs हैं ना उनको डाउनलोड कर सकते हैं। जो ये एसएससी जैसे एग्जामिनेशंस है और ये जो एग्जामिनेशन है आपका असिस्टेंट लेवल का, असिस्टेंट लेवल को आप हल्के मत लेके चलना, असिस्टेंट लेवल ऑफिसर लेवल की रिक्रूटमेंट है बेसिकली। जो असिस्टेंट एसएससी सीजीएल में होता है उसी लेवल की रिक्रूटमेंट है। तो असिस्टेंट लेवल की तैयारी जितनी भी आप कर रहे होगे या फिर नॉर्मल लेवल की भी तैयारी करोगे तो Current Affairs की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस वहाँ पे होती है। तो उसकी फ्री, बिल्कुल 100% फ्री वीकली आपको pdf प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो कि Oliveboard की तरफ से आपको बस लिंक पे क्लिक करना है, अपने आपको रजिस्टर करना है और आप सारे के सारे pdf डाउनलोड कर सकते हो। सिर्फ यही नहीं, वहाँ पे 300 से ज़्यादा किताबें अवेलेबल हैं, तो आप उनको भी फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए अब हम नोटिफिकेशन को देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डेट का। डेट की बात करें तो मई में इसका फॉर्म निकल चुका है और इस फॉर्म को भरने का आखिरी डेट है 1 जून 2022। और अगर आपसे किसी फॉर्म में गलती भी हो जाती है, कुछ छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है, तो 5 जून से 7 जून के बीच में इसका करेक्शन का विंडो खुलेगा 2 दिन के लिए, आप वहां पे अपनी गलतियां सुधार सकते हो। इसका एग्जामिनेशन है वो जून 2022 जून के लास्ट वीक में होएगा, यानी इसी महीने के लास्ट वीक में हो भी जाएगा। इसके अलावा और कोई डिटेल नहीं दिया गया है, लेकिन ये जून के लास्ट वीक में आप लेके चलो नहीं होगा, जुलाई में इसका एग्जामिनेशन होगा, इतना पक्के नहीं है ये लोग। तो हमने डेट्स देख ली, अब हम एप्लीकेशन फीस के ऊपर आ जाते हैं। फीस के यहाँ पे बहुत कॉम्प्लिकेशन है, नोटिफिकेशन पढ़ोगे तो लिखेगा लेडीज़ का कुछ फ्री है और कुछ फ्री नहीं है, तो आप उसको छोड़ो, जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो। जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं, किसी भी कैटेगरी के अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो 500 रुपये एप्लीकेशन फीस है आपके लिए। अगर आप मेल कैंडिडेट हो और जनरल EWS और ओबीसी के हो तो 1200 रुपये यानी 1200 एप्लीकेशन फीस है आपकी।
और अगर आप मेल कैंडिडेट हो और S C S T physically handicapped हो तो पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है, यानी कि फाइव हंड्रेड एप्लीकेशन फीस है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे एप्लीकेशन फीस है। अगर तैयारी नहीं होगी ना, मत अप्लाई करना, क्योंकि डेढ़ महीने के अंदर इसका एग्जामिनेशन भी होने वाला है। लेकिन अगर आपने पहले S S C C H S L level का भी कोई एग्जामिनेशन दे रखा है या कोई भी तैयारी कर रखी है ना, तो मैं ज़रूर कहूँगा कि यहाँ पर आप इसको फॉर्म भरो। स्पेशली जो फीमेल है या फिर एस सी एस टी है जिनका एप्लीकेशन फीस कम है वो भर सकते हैं। जनरल थोड़ा सोच के भरे, क्योंकि एप्लीकेशन फीस काफ़ी ज़्यादा है, बारह सौ रुपये है। और अगर फीस आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है तब तो आंख बंद करके अप्लाई करो, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा ही मिलेगा जब आप फॉर्म भरते हो तो। तो ये देख लिया हमने फॉर्म की डिटेल्स। अब हम आ जाते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहले एज की बात कर लेते हैं। एज की बात करें तो मेल फीमेल दोनों के लिए फॉर्म है और ट्वेंटी ईयर्स से लेकर के थर्टी ईयर्स तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर एज की रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसे तीन साल पाँच साल दी जाती है, उसी हिसाब से यहाँ पर भी रिलैक्सेशन दिया गया है। अब हम आ जाते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर कि आखिर कौन-कौन से लोग इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके अंदर बहुत ही सिंपल एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता आपने B A, B com, B tech, B S C कुछ भी किया हुआ है ना, बी सी किया हुआ है, आप अप्लाई कर सकते हो आंख बंद करके। लेकिन फाइनल ईयर के लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मैं एक पूरी टॉप टेन लिस्ट बना चुका हूं, जिसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि top ten government job for final year students. आप उसको यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हो, top ten government job for final year students by Knower Nikhil आपका आ जाएगा। आप उस वीडियो को देखना, आपको दस ऐसी नौकरियां मिलेंगी जिसको कि अप्लाई कर सकते हो और भले आप फाइनल ईयर में हो तब भी, लेकिन इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो आपको ग्रेजुएशन के मार्क्स यहाँ पे होने चाहिए। और इसके अंदर अच्छी बात क्या है ना, परसेंटेज की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे परसेंटेज डालने के लिए बोलेगा तो अगर आपके twenty nine point nine nine percentage आए हों, sixty nine point nine nine आया हो, तो आप उसको सेवेंटी कर देना, ट्वेंटी नाइन वाले थर्टी कर देगा, ठीक है। फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन नाइन आया हो तो उसको फिफ्टी कर देना, यहाँ पे कम फोर्टी नाइन लिखने की जरूरत नहीं है। नाइन्टी नाइन वाले जो ऐसे होंगे वो उसको कन्वर्ट करके अपना एक परसेंटेज ऊपर वाला ले लेंगे। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा और कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये पूरे के पूरे आप देश में कहीं के भी नागरिक को अप्लाई कर सकते हो। एग्जामिनेशन सेंटर भी पूरे देश में यहाँ पे अवेलेबल है और इसकी नौकरी भी पूरे देश में होने वाली है, पूरे के पूरे कंट्री में। नेक्स्ट पोस्ट के अंदर हम इसी को डिस्कशन करने वाले हैं। तो आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में समझ में आया कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन किसी भी तरीके के ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, करस्पॉन्डेंस वाला भी अप्लाई कर सकते हैं, और जिन्होंने बीकॉम ऑनर्स किया हुआ होगा या कोई भी ऑनर्स कोर्स किया होगा वो अपने ऑनर्स के मार्क्स को मिला करके मार्क्स में लिखें, अगर आपके प्रोविजनल सर्टिफिकेट में उसके मार्क्स मिला करके लिखे हुए हैं तो। तो बेसिकली जो आपके प्रोविजनल सर्टिफिकेट में आपका मार्क्स लिखा हुआ है ना, वही आपको यहाँ पर लिखना है। ये मत पूछिएगा कि ऑनर्स के मार्क्स मिलाएं कि नहीं मिलाएं, ठीक है। तो ये हमने देख ली जितने भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको हम आ जाते हैं यहाँ पे पोस्ट के ऊपर। पोस्ट की डिटेल देख लेते हैं। देखिए टोटल 462 ये पोस्ट है पूरे के पूरे देश में। मैंने आपको बताया था यहाँ पे दो तरीके की नौकरियां हैं, एक है आपका IARI और एक है आपका ICAR। ICAR basically headquarters है और IARI जो है आपका है ये इंस्टीट्यूट है जो पूरे के पूरे कंट्री में आपको हर जगह मिलने वाला है, ठीक है। तो ICAR के अंदर जो टोटल पोस्ट है आपके पास 71 पोस्ट है, ठीक है, जो कि हेडक्वार्टर दिल्ली में है और आपकी पोस्टिंग दिल्ली में होगी। इसके अलावा अदर्स जितने भी पोस्ट है ना 462, तो वो सारी की सारी आपके इंस्टीट्यूट्स के अंदर है, जो कि इसकी एफिलिएट इंस्टीट्यूट हो सकती है, इसकी अपनी इंस्टीट्यूशन हो सकती है और पूरे के पूरे कंट्री में ये फैले हुए हैं। जिसकी पोस्ट की डिटेल एक बार आप स्क्रीन पे देख सकते हो, आपको दिख जाएगा यहाँ पे। सबसे ज़्यादा पोस्ट मुझे लगता है IARI new Delhi के अंदर ही है 25, ये बेसिकली इंस्टीट्यूट वाले पोस्ट है। इसके बाद आपका SBI Coimbatore के अंदर 12 पोस्ट है। अब देख सकते हो 2 4 5 7 करते करते अलग अलग इंस्टीट्यूट में आपका है सीट्स। यहाँ पे ICAR RC ने में जो कि आपका उमियाम में है, उसके अंदर आपकी 16 पोस्ट है। तो आप ऐसे ही देख सकते हो कितने सारे यहाँ पे अलग अलग एरियाज़ में पोस्ट है। कोचीन में है, न्यू दिल्ली के अंदर और भी इंस्टीट्यूशन है। तो इस तरीके से यहाँ पे पोस्ट बटे हुए हैं, ठीक है। ये हो गई हमारी पोस्ट की बात। थोड़ी सी सैलरी की बात कर लेते हैं। देखिए असिस्टेंट लेवल की पोस्ट है तो लेवल 7 की नौकरी है, यानी आपके इंस्पेक्टर लेवल की पोस्ट है, तो इसके अंदर सैलरी भी उस हिसाब से होगी। आप लेके चलिए पचास पचपन हज़ार तो आपको स्टार्टिंग में मिल जाएगा, साठ पैंसठ हज़ार तक आप लेके चलिए, अगर अच्छी शहर में आपकी पोस्टिंग होती है तो आपको इतनी सैलरी मिल जाएगी। तो सैलरी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, काम भी यहाँ पर नॉर्मल है, बहुत हेक्टिक नहीं है आपका, तो वो भी एक अच्छी बात है। थर्ड पॉइंट जो कि सबसे ज़्यादा डाउट यहाँ पे आने वाला है कि क्या ये आपकी प्राइवेट नौकरी है, क्या ये सरकारी नौकरी है, क्योंकि इसके अंदर एक जगह लिखा हुआ है कि नॉन गवर्नमेंट नौकरी है। देखिए ये बेसिकली ना स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी के अंदर बहुत ही कम ऐसी स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसके अंदर 100% सरकारी नौकरियाँ होती हैं। ये इतनी ज़्यादा प्रोसेस से आपको ले रहा है ना, तो ये निकालने के लिए नहीं ले रहा है, आपको रखने के लिए ही ले रहा है। इसके अंदर सीन बेसिकली ऐसा है कि इसके अंदर प्रोडक्टिविटी भी चेक होनी है। मतलब ऐसा नहीं कि आप सरकारी नौकरी में चले गए और आप कुछ भी नहीं कर रहे हो तो आपको नहीं निकालेंगे। यहाँ पर निकालने के चांसेस बेसिकली हैं अगर आप कुछ भी नहीं करते हो तो, लेकिन बिना वजह के आपको कोई नहीं निकाल सकता है। और 2-4 साल 5 साल बाद आप अगर आप नौकरी कर लेते हो यहाँ पे ना, 2-4 साल 5 साल कर लोगे तो आपकी परमानेंट भी हो जाएगी, ठीक है। और ये परमानेंट होगी, मैं ऑलमोस्ट गारंटी देता हूँ आपको कि परमानेंट होगी। तो आप ये सोच के फॉर्म को मत भरना कि यार ये तो शायद निकाल देंगे मेरे को, 100% सरकारी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसको 100% सरकारी से कम लेके मत चलिए, आप किसी बैंक के टक्कर का इसको लेकर के चलिए। एसएससी के मिनिस्ट्री लेवल में जो नौकरी होती है उससे नीचे लेके चलिए और बैंक के लगभग बराबर लेकर के चलिए, उसके टक्कर का लेकर चलिए, ठीक है। तो ये हमने देख लिया पोस्ट की डिटेल्स और इसकी सैलरी के बारे में बात कर ली। अब हम आ जाते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर। देख लेते हैं कौन कौन से प्रोसेस से गुजर के आपकी नौकरी लगने वाली है। देखिए इसके अंदर टोटल 3 स्टेजेस हैं, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, मेंस एग्जामिनेशन, उसके बाद स्किल टेस्ट। इसके बाद आपकी नौकरी लग जाएगी, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आता है तो। तो सबसे पहले प्रीलिम्स का देख लेते हैं। प्रीलिम्स में आपके टोटल 4 पेपर होने वाले हैं, general intelligence and reasoning, general awareness, quant और इंग्लिश। ये चारों ही आपके 25-25 क्वेश्चन के हैं, 50-50 मार्क्स के। सॉल्व करने के लिए आपको 60 मिनट्स यानी 1 घंटा मिलेगा। टोटल 100 क्वेश्चन हो गए 200 मार्क्स के। इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग थोड़ी सी ज़्यादा, वन बाई फोर्थ ना होकर के वन बाई थर्ड है। आपको एसएससी सीजीएल के अंदर याद है वन बाई फोर्थ होती है नेगेटिव मार्किंग, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा है, तुक्का मारने का यहाँ पे स्कोप नहीं है, ठीक है। इसका पैटर्न जो है एग्जैक्टली आपका एसएससी सीजीएल, एसएससी सीपीओ अगर आपने दिया है उन दोनों के जैसा ही है इसका प्रीलिम्स का। मेंस का पैटर्न इसका जो है वो एसएससी सीजीएल के जैसा है। तो मेंस के पैटर्न की बात करें तो इसके अंदर ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों पेपर है। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो सबसे पहले क्वांट का पेपर होगा जिसमें पचास क्वेश्चन होंगे सौ मार्क्स का।
उसके बाद इंग्लिश का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन होंगे और 100 मार्क्स के। टोटल आपको सॉल्व करने के लिए 2 घंटा मिलने वाला है यहाँ पे। उसके बाद आपका एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा जो कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में से किसी भी भाषा में हो सकता है, आप चूज कर सकते हो। तो इसके आपका 100 मार्क्स का होगा जो कि आपको 1 घंटे मिलेंगे सॉल्व करने के लिए। इसके अंदर आपके 2 क्वेश्चन होंगे। एक चीज़ ध्यान रहे कि जब आप लैंग्वेज चुन रहे होगे पेपर का ना, तो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर किस भाषा में देना है उसके ऊपर चुने। प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन ना आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में होने वाला है। डिस्क्रिप्टिव पेपर के 2 क्वेश्चन होंगे जिसको आप एक इंग्लिश में एक हिंदी में नहीं कर सकते। सारे के सारा डिस्क्रिप्टिव का पेपर या तो इंग्लिश में या तो हिंदी में आपको करना पड़ेगा। दोनों का मिक्स कर दोगे तो आप फेल हो जाओगे ऐसे ही, ठीक है। तो आप ध्यान से अपना लैंग्वेज चुने, आप दोनों ही नहीं कर सकते हो, ठीक है, एक आपको चुनना पड़ेगा। और एक पॉइंट बता दूं कि जो प्रीलिम्स का था ना आपका, उसके अंदर सेक्शनल कट ऑफ नहीं निकलने वाला है। तो सेक्शन वाइज आपको कोई ऐसा कि क्वांट में इतना स्कोर करना ही है, थोड़ा वीक भी होगा तो काम चल जाएगा अगर आप ओवरऑल कट ऑफ पार कर जाते हो तो, ठीक है। और यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पेपर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है जो कि एसएससी सीजीएल से बहुत अलग है। डिस्क्रिप्टिव पेपर और मेंस के जो आपके पेपर है वो लगभग बराबर ही स्टैंड करते हैं, 100 मार्क्स का ये आपका। और आपका जो एसएससी सीजीएल है वहाँ पर इतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता डिस्क्रिप्टिव को, कम मार्क्स का होता है। और आपका मेंस जो होता है ना, क्वांट और इंग्लिश होता है, ये फोकस होता है। तो आप ये लेके चलिए कि इसके अंदर लेवल भी एसएससी सीजीएल से थोड़ा सा नीचे लेवल का आपका आएगा, क्योंकि जो इसके अंदर मेंस है उसके अंदर क्वेश्चंस इतने ज़्यादा नहीं है। 50 क्वेश्चन के अंदर कितना भी पूछ लिया जाए तो सीजीएल लेवल पे नहीं पूछा जा सकता है। तो आपका ये भी लेके चलिए कि थोड़े से कम आपके क्वेश्चंस होंगे तो आपका प्रैक्टिस भी उतनी करने की जरूरत नहीं है। तो आप सीजीएल से इसको थोड़ा सा नीचे लेवल पे ही लेके चलिए प्रिपरेशन, तैयारी सीजीएल की कर रहे हो तो इस फॉर्म को जरूर भरना। तो इसके बाद आ जाते हैं हम स्किल टेस्ट के ऊपर। स्किल टेस्ट कुछ नहीं है, बस एक कंप्यूटर का आपको पेपर देना है जिसके अंदर आपको 15 मिनट का पेपर होगा और छोटे मोटे आपके प्रेजेंटेशन के और वर्ड प्रोसेसिंग के क्वेश्चन होंगे, कोई हाई लेवल का काम नहीं है वो। तो ये हो गया आपका फाइनल स्टेज जो कि है स्किल टेस्ट। बस ये सारा का सारा प्रोसेस जो फॉलो कर लेगा वो मेरिट लिस्ट के लिए वेट करेगा और मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाता है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये हमने देख लिया एग्जामिनेशन पैटर्न। अब हम आ जाते हैं सिलेबस के ऊपर। सिलेबस इसका ऑलमोस्ट आपका एसएससी सीजीएल या एसएससी सीपीओ के जैसा ही है। देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में सबसे पहले टॉपिक एनालॉगी, उसके बाद similarities and differences, space visualisation, spatial orientation, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual memory, discrimination, observation, relationship concept, arithmetical reasoning, figure classification, arithmetical number series, non verbal series, coding decoding, statement conclusion and syllogistic reasoning. ये हो गया रीजनिंग। अब हम आ जाते हैं जनरल अवेयरनेस के ऊपर। जनरल अवेयरनेस में सबसे पहले टॉपिक है Current Affairs, जिसका फ्री pdf मैं आपको बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। उसके बाद है आपका Indian and its neighbouring countries, जो भी आसपास हो रहा है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। History, culture, geography, economic science, general policy and scientific research, ठीक है, ये हो गया जीएस। अब हम आ जाते हैं हमारे क्वांट के ऊपर। क्वांट में सबसे पहले टॉपिक है होल नंबर्स, उसके बाद decimal, fraction, relationship between numbers, percentage, ratio, proportion, square roots, average, interest, profit and loss, discount, partnership, mixtures and aggregation, time and distance, time and work, basic algebraic identities, graphic of linear equation, triangle, square, sphere, hemisphere, bar diagram, pie chart, trigonometric ratio, height and distance, histogram and frequency polygon. ये हो गया क्वांट। अब हम आते हैं इंग्लिश के ऊपर। इंग्लिश में सबसे पहले टॉपिक है एक्टिव वॉइस, उसके बाद one word substitution, unseen passages, fill in the blank, antonym, synonyms, direct indirect error, सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ठीक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच है वो बेसिकली, ठीक है। ये हो गया हमारा सारा का सारा सिलेबस। अब हम आ जाते हैं बुक्स के ऊपर कि आखिर कौन सी बुक्स बेस्ट है इस नौकरी के लिए। हमारा जो चैनल है बेसिकली ये सेल्फ स्टडी के ऊपर ही है मोस्टली, हम बहुत ज़्यादा कोचिंग को प्रमोट नहीं करते कि आपको ये ले लो वो ले लो। तो यहाँ पर बेसिकली बुक्स इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं ताकि आप घर पे बैठ के पढ़ाई कर सको। तो ऐसे बुक्स के बारे में बताता हूँ जो कि आप घर पे बैठ के इजीली पढ़ाई कर सकते हो। सिंगल सिंगल किताब आपको बताता हूँ, चूँकि एग्जामिनेशन बड़े लेवल का है, सिंगल बुक्स भी मार्केट में अवेलेबल है इसकी, बट मैं कहूँगा आप फिलहाल मत लो क्योंकि इसका सिलेबस बहुत ज़्यादा है। एक बुक आप लोगे भी ना इतनी मोटी बुक आएगी और इस एग्जामिनेशन के लेवल पर मैं देख रहा हूँ बुक्स नहीं है। हाँ, अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट हो ना तो कुछ बुक्स डेफिनेटली अमेजन पे हैं, मैं फोटो यहाँ डिस्प्ले कर दूंगा, आप उसमें से एक ले सकते हो क्योंकि वो हिंदी मीडियम के लिए काफ़ी अच्छी किताब है। अब हम आ जाते हैं नॉर्मल बुक्स के ऊपर कि हर सेक्शन वाइज कौन सी बुक अच्छी है। सबसे पहले क्वांट की बात कर लेते हैं। क्वांट के लिए जो बेस्ट किताब है fast track arithmetic, Rajesh Verma की किताब है, अरिहंत पब्लिकेशन की, आंख बंद करके लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। ऐसा ही आपको आंख बंद करके जनरल अवेयरनेस के लिए बता देता हूँ। सबसे पहले स्टैटिक पोर्शन के लिए आपको लूसेंट की किताब लेनी है, आंख बंद करके ले लीजिए। सेकंड Current Affairs के लिए क्वार्टरली Current Affairs की किताब ले लीजिए, दो क्वार्टर का किताब मंगवा लीजिए लास्ट, आराम से पढ़ लीजिए, दिशा पब्लिकेशन की है। Current Affairs में आपका ये पार्ट हो गया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट हमारे इंग्लिश के ऊपर। इंग्लिश के अंदर भी आंख बंद करके एसेंशियल इंग्लिश की किताब ले लीजिए, दिशा पब्लिकेशन की है। और अगर आपकी इंग्लिश एकदम खत्म है भाई साहब, आती ही नहीं है, चूँकि ये बुक कॉम्पिटिटिव है बहुत ज़्यादा, लेटेस्ट अपडेट भी है और कॉम्पिटिशन के हिसाब से बनी हुई है, सारे एग्जामिनेशन इसके अंदर कवर्ड है, बैंकिंग वगैरह हर चीज़। लेकिन अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि भाई नॉलेज लेना है इंग्लिश में और मुझे इंग्लिश आती ही नहीं है, बिल्कुल हिंदी में पढ़ना है, तो आप लूसेंट की इंग्लिश परचेस कर लेना, उसमें इंग्लिश को हिंदी में समझाया गया है। अब हम रीजनिंग के ऊपर आ जाते हैं। रीजनिंग के अंदर देखिए बहुत सारी किताबें मार्केट में अवेलेबल है। मैं अगर एक बुक आपको लेना होगा ना, मैं कहूँगा एहसान पब्लिकेशन की ले लो, वर्बल नॉन वर्बल रीजनिंग, ठीक है, बहुत अच्छी किताब है, 99% सारे एग्जामिनेशन कवर हो जाएंगे, बैंक हो चाहे कुछ भी हो। लेकिन अब इस एग्जामिनेशन के लिए सिर्फ पढ़ना है भाई, बस ये निकालना है, एसएससी वगैरह देना है और कुछ नहीं चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको शॉर्टकट्स इन रीजनिंग करके किताब आती है दिशा पब्लिकेशन की, आप वो ले सकते हो। मैं यहाँ पे फोटो डिस्प्ले कर दूंगा, उससे आपका काम चल जाएगा। कम पढ़ना है और सारा सिलेबस कवर करना है तो आप किताब ले लो, उससे आपका काम चल जाएगा। तो ये हो गया सारा का सारा बुक्स की बात। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना। और आपको वीकली का मैंने बता दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, अगर आपको डाउनलोड करना होगा pdf तो वीकली Current Affairs का pdf वहाँ से मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं कट ऑफ के ऊपर। कट ऑफ की बात कर लेते हैं। देखिए कट ऑफ इसके अंदर बहुत हाई नहीं जाता है, दिल्ली वाले का कट ऑफ बहुत हाई जाता है, ठीक है। 200 मार्क्स में से जो आपका कट ऑफ यहाँ पर आने वाला है ये आएगा दिल्ली का लगभग 110, 115, 120 मैक्सिमम ये है, ठीक है, दिल्ली वाले जो आपका है हेडक्वार्टर्स का। इसके अलावा जो बाकी है उनका कट ऑफ रहेगा 100, 105, 100, 105 के आसपास कट ऑफ रहेगा। दिल्ली वाले में अगर इस बार बहुत ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भर दिया तो हो सकता है कि 120, 125 तक टच कर जाए, वरना बाकी हमारे देश में जितने भी इंस्टीट्यूशन है उनमें 105, 110, 105, 110 ऐसा ही आपका कट ऑफ रहेगा। बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ इसके अंदर नहीं जाएगा। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड होंगे ना, डेफिनेटली इस नौकरी को अप्लाई करना, अच्छी नौकरी है। प्रीवियस ईयर पेपर्स का आपको बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, टेलीग्राम पर भी मैं डाल दूंगा, वहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो बस यही था आज के वीडियो में। I hope आपको इस वीडियो से फायदा मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से फायदा मिला तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें अपने राउट को, और अगर आपको ऐसे और वीडियोस देख रहे होंगे तो आप इस चैनल को वीडियो सब्सक्राइब करें। Thank you.